नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Raju SIR के नाम से इस यूट्यूब चैनल के अंदर। एमसीक्यू वीडियो की इस कड़ी के अंदर एक और है नया एमसीक्यू वीडियो हम लेके आए हैं ESIC SSC Vyapam exam के पॉइंट ऑफ व्यू में कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू जिनको सॉल्व करने वाले हम विद रैशनल है। तो आप लोगों से गुजारिश, फटाफट से लिंक को शेयर कर दीजिए, चैनल को लाइक कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। फटाफट से शेयर कर दीजिए ताकि मैक्सिमम लोग हमसे कनेक्ट हो सके और एक बेहतरीन एमसीक्यू सेशन जो है उसको हम यहाँ पे फुलफिल कर सके। तो आज के इस एमसीक्यू सेशन में हम बात करने वाले हैं कुछ स्केलेटल मसल के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज, स्केलेटल सिस्टम के कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिकी एमसीक्यूज और उससे संबंधित विद रैशनल आंसर्स। तो आप लोगों से गुजारिश, शेयर जरूर कर दीजिए और लाइक बटन को प्रेस कर दीजिए, उसको दबाना ना भूले। तो शुरुआत करते हैं एक बेहतरीन क्लास की, बेहतरीन एमसीक्यू सेशन के साथ में आप लोगों के सामने सबसे पहला एमसीक्यू ये रहा। The elderly client is admitted to the emergency room. Which symptom is client with a fractured hip most likely to exhibit? Question ने क्या पूछा है, एक एल्डरली क्लाइंट है जो कि एडमिट हुआ है इमरजेंसी रूम के अंदर, कौन सा सिम्टम क्लाइंट के अंदर फ्रैक्चर हिप का एग्जिबिट हो रहा है। एक एल्डरली क्लाइंट है, एडमिट हुआ है इमरजेंसी रूम के अंदर, कौन सा सिम्टम जो है वो क्लाइंट में फ्रैक्चर हिप के लिए एग्जिबिट हो रहा है। फर्स्ट ऑप्शन है पेन, सेकंड ऑप्शन है डिलाइनमेंट, थर्ड ऑप्शन है कूल एक्सट्रीमिटी और फोर्थ ऑप्शन है एब्सेंस ऑफ पेडल पल्स। चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। फ्रैक्चर हिप के लिए पेशेंट आया है, कौन सा सिम्टम फ्रैक्चर हिप के लिए वो एग्जिबिट कर रहा है? पेन, डी अलाइनमेंट, कूल एक्सट्रीमिटीज और एब्सेंस ऑफ पेडल पल्स। फटाफट से अपना जवाब लिखिएगा। पेन खोटा जवाब है, पेन खोटा जवाब है, पेन नहीं हो सकता। फ्रैक्चर हिप का एग्जिबिट करने वाला सिम्टम, सारे ही तरह के फ्रैक्चर जो होते हैं उनमें पेन होता है, तो पेन कोई स्पेसिफिक साइन नहीं है फ्रैक्चर हिप के लिए, है ना। सारे ही फ्रैक्चर में पेन होता है, इसलिए पेन तो खोटा जवाब है, है ना। कूलनेस जो एक्सट्रीमिटीज की रहती है वो पल्स के एब्सेंट होने पे, है ना, कूलनेस ऑफ एक्सट्रीमिटी और एब्सेंस ऑफ पेडल पल्स जो है वो बेसिकली कंपार्टमेंट सिंड्रोम के सिम्टम है। किसके सिम्टम है? कंपार्टमेंट सिंड्रोम। कंपार्टमेंट सिंड्रोम बोल दो, या ये सिम्टम देखने को मिलता है पेरिफेरल वैस्कुलर डिजीज के अंदर। पेरिफेरल वैस्कुलर डिजीज जो होती है उसमें या कंपार्टमेंट सिंड्रोम में ये सिम्टम देखने को मिलता है, कूल एक्सट्रीमिटीज और एब्सेंस ऑफ पेडल पल्स। तो ए, सी और डी ये तीनों ही तो खोटे जवाब हो गए। करेक्ट आंसर क्या बनेगा? D alignment. D alignment जो होता है वो देखने को मिलेगा वो पेशेंट जिसको फ्रैक्चर हिप है उसमें। बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। फ्रैक्चर हिप वाले पेशेंट में डी अलाइनमेंट वहां पे देखने को मिलता है। तो B is the correct one. A, C और डी जो है वो तीनों ही खोटे जवाब है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। कुछ लोगों ने ठीक जवाब दिया है, बहुत ही अच्छे। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा।
The nurse knows that the 60 year old female client susceptible to osteoporosis is most likely related to. एक नर्स जो है वो जानती है कि जो 60 साल की फीमेल है, 60 ईयर ओल्ड फीमेल है, वो ससेप्टिबल है ऑस्टियोपोरोसिस के, तो वो किससे संबंधित है? ऑस्टियोपोरोसिस के प्रति वो ससेप्टिबल है, तो ये किससे संबंधित है? 60 साल की एक ओल्ड लेडी के अंदर ऑस्टियोपोरोसिस अगर हो रहा है तो इसका संबंध किससे है? Lack of exercise, hormonal disturbance, lack of calcium, genetic predisposition. Osteoporosis हड्डी की एक बीमारी जिसमें बोन का मिनरलाइजेशन जो है वो गड़बड़ होता है, बोन का जो मिनरलाइजेशन है, मिनरलाइजेशन है वो डिस्टर्ब हो जाता है और उसकी वजह से बोन में पोरस बन जाते हैं, पोरस बोन, हड्डी के अंदर पोरस बन जाते हैं, हड्डी के अंदर छिद्र हो जाते हैं, इसको ऑस्टियोपोरोसिस कहते हैं। फ्रेजाइल बोन हो जाती है। तो बोन का मिनरलाइजेशन डिस्टर्बेंस होना 60 साल की उम्र में, ये सी खोटा जवाब है, कैल्शियम की डेफिशिएंसी से नहीं होता है। हालाँकि मिनरलाइजेशन का गड़बड़ होना मतलब बोन में कैल्शियम की कमी होना, लेकिन यहाँ पे 60 साल की उम्र में कारण कैल्शियम नहीं था, यहाँ ज्यादा चांस होता है 60 साल में लेडी मेनोपॉज वाली कंडीशन में आती है, हार्मोनल डिस्टर्बेंस। बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। 60 ईयर की एज में मेनोपॉज के बाद में, menopause is the last menstrual cycle, menopause जो है वो लास्ट मेंस्ट्रुअल साइकिल को कहते हैं। मेनोपॉज के बाद में उस वुमन के अंदर लैक डेफिशिएंसी या लैकिंग रहती है हार्मोन की, जो कि बहुत नेसेसरी होता है कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन और यूटिलाइजेशन के लिए। इस कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन और यूटिलाइजेशन के जो इंपॉर्टेंट हार्मोन है वो यहाँ पे डिफेक्ट हो जाते हैं, डेफिशिएंट हो जाते हैं, और उसकी कमी की वजह से लेडी को जो है ऑस्टियोपोरोसिस होता है, है ना। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या बनेगा? बी, नॉट सी। सी खोटा है, बी बिल्कुल सही है। वेट बियरिंग एक्सरसाइज और कैल्शियम सप्लीमेंट अगर लेडी लेती है तो उस लेडी को ऑस्टियोपोरोसिस जो है वो प्रिवेंट किया जा सकता है, लेकिन ये कारण नहीं है ना। अगर आप एक्सरसाइज करवाते हैं या कैल्शियम देते हैं तो ऑस्टियोपोरोसिस प्रिवेंट हो सकती है, लेकिन इनकी वजह से ऑस्टियोपोरोसिस हुआ ऐसा नहीं है। होने का कारण तो था हार्मोनल डिस्टर्बेंस, पर हाँ ये अगर आप देते हैं तो ऑस्टियोपोरोसिस को प्रिवेंट किया जा सकता है, है कि नहीं है। और जेनेटिक प्रीडिस्पोजन जो है वो ऑस्टियोपोरोसिस बीमारी का नहीं रहता है। तो ए, सी और डी तीनों ही खोटे जवाब है, बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, मैक्सिमम लोगों ने ठीक से जवाब दिया है, लेकिन सी जिन्होंने दिया है उनको 10 बार सी लिखना है वापस, अलग अलग। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा। Two year old is admitted for repair of fracture femur and is placed in Bryan traction. Which finding by the nurse indicates that the traction is working properly? दो साल की, अ, जो बच्ची है वो एडमिट हुई है, अ, रिपेयर कराने के लिए फ्रैक्चर फीमर को, और उसको ब्रायन ट्रैक्शन के अंदर रखा गया। ब्रायन ट्रैक्शन जो है वो फ्रैक्चर फीमर फ्रैक्चर के अंदर काम में लिया जाता है बच्चों के अंदर। Bryan traction, B for Bryan, B for बच्चा।
कौन सी फाइंडिंग नर्स को इंडिकेट करती है कि जो ट्रैक्शन है वो प्रॉपरली वर्क कर रहा है? कौन सी फाइंडिंग इंडिकेट कर रही है ट्रैक्शन प्रॉपरली वर्क कर रहा है? फर्स्ट है the infant no longer complain of pain, infant लंबे समय के लिए पेन की कंप्लेन नहीं कर रहा है। सेकंड है the buttocks are 15 degree off the bed, buttocks bed से 15 डिग्री ऑफ हो गया है। थर्ड है the legs are suspended in the traction, leg traction के अंदर सस्पेंडेड है। और लास्ट है the pin pins are secured within the pulley, pulley के अंदर पिन जो है उनको क्या कर दिया आपने, सिक्योर कर दिया है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं। ब्रायन ट्रैक्शन है, ट्रैक्शन प्रॉपरली वर्क कर रहा है, इसका इंडिकेशन क्या है? इन्फेंट पेन की कंप्लेन नहीं कर रहा है, ये 15 डिग्री ऑफ है बेड से, लेग जो है वो ट्रैक्शन में सस्पेंडेड है, या पुली जो है वो पिन से सिक्योर है। Which is the correct one? फटाफट से जवाब लिखिएगा। Very good, very good, maximum लोगों ने यहाँ बिल्कुल सही पकड़ा है, बिल्कुल सही जवाब, बहुत ही बढ़िया। मैक्सिमम लोगों ने ठीक जवाब पकड़ा है। बी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। बटक्स जो है वो 15 डिग्री ऑफ है बेड से, बटक्स जो है वो बेड से 15 डिग्री ऑफ है ब्रायन ट्रैक्शन के अंदर ये देखने को मिलता है। ब्रायन ट्रैक्शन में बटक्स बेड से 15 डिग्री ऑफ रहते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है बी। जब आप ब्रायन ट्रैक्शन में बच्चे को रख रहे हो तो उसके बटक्स वाला जो एरिया है, है ना, अगर मान लो ऐसे बच्चा लेटा हुआ है और इस तरीके से उसके लेग को जो है ब्रायन ट्रैक्शन के अंदर ट्रैक्शन देते हैं, तो लेग जब आप एलिवेट करते हैं तो ये नीचे की तरफ जो बेड है उस बेड पे बच्चा लेटा हुआ है, लेकिन उसके बटक्स जो है वो बेड से 15 डिग्री ऑफ पे रहने चाहिए, बटक्स बेड से 15 डिग्री ऑफ पे रहने चाहिए। ये ब्रायन ट्रैक्शन के अंदर देखने को मिलता है। अब आंसर ए और सी दोनों ही खोटे जवाब है, इनकरेक्ट है, क्योंकि ये इंडिकेट करता है कि ट्रैक्शन जो है वो वर्किंग कर रहा है, है ना, मतलब ये इंडिकेट नहीं करते हैं कि ट्रैक्शन प्रॉपरली वर्क कर रहा है, है कि नहीं। ए और सी जो इनकरेक्ट है, ये इंडिकेशन नहीं है कि ट्रैक्शन करेक्ट है, वर्किंग करेक्ट करा। Infant no longer complain of pain और leg are suspended in the traction, इसका मतलब ये कभी भी नहीं है कि ट्रैक्शन सही से लगा हुआ है, ये सही से काम कर रहा है, है ना। सवाल ने ये पूछा था ना कि आ, कौन सा इंडिकेशन कर रहा है कि ट्रैक्शन सही से काम कर रहा है, तो अगर 15 डिग्री ऑफ है बेड से, ये सही से काम करने का इंडिकेशन है। ये दोनों सही से काम करने के इंडिकेशन बिल्कुल भी नहीं है, ए और सी। और डी इनकरेक्ट इसलिए है क्योंकि ब्रायन ट्रैक्शन जो होता है वो स्किन ट्रैक्शन है, स्केलेटल ट्रैक्शन है ही नहीं। और जो पुली जो होती है वो स्केलेटल ट्रैक्शन में काम में लेते हैं। पुली जो है वो किसमें काम में लेते हैं, स्केलेटल ट्रैक्शन में। जबकि ब्रायन जो है वो कैसा ट्रैक्शन है, स्किन। अब स्केलेटल और स्किन ट्रैक्शन में क्या डिफरेंस है ये हम थ्योरी लेक्चर के अंदर पढ़ेंगे। अब तो आप लोगों को पता है बहुत जल्दी थ्योरी लेक्चर भी आने वाले हैं, है ना, क्योंकि अभी क्लासेज भी ओपन हो गई है, ऑफलाइन में हम पूरी थ्योरी भी पढ़ सकते हैं आराम से। तो थ्योरी लेक्चर जब हम पढ़ते हैं तब इन दोनों में अंदर हम डिफरेंस बड़ी डिटेल से पढ़ते हैं स्किन और स्केलेटल ट्रैक्शन के बारे में। अभी आपको याद रखना है कि पुली जो है वो स्केलेटल ट्रैक्शन में यूज करते हैं और ब्रायन ट्रैक्शन जो है वो कैसा है, स्किन ट्रैक्शन है, इसलिए ये भी खोटा जवाब है। तो ए मतलब जिसमें स्किन ट्रैक्शन है तो इसमें पुली और पिन होती नहीं है। जब पुली और पिन है ही नहीं तो काहे का उसको सिक्योर करने की जरूरत है, तो जो चीज है ही नहीं उसको क्या सिक्योर करना। तो ए सी और डी तीनों ही खोटे जवाब हो गए। तो ट्रैक्शन प्रॉपरली वर्क तभी करेगा जब बटक्स 15 डिग्री बेड से ऑफ होएंगे। ब्रायंट ट्रैक्शन काम में लिया जाता है फ्रैक्चर फीमर के अंदर, बच्चों के अंदर। दो साल का बच्चा एडमिट हुआ था, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या था? बी। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार, वेरी गुड। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन है, client with fracture hip has been place in traction. Fracture hip का बच्चा है, ट्रैक्शन के अंदर आपने रखा है। कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है regarding balance skeletal traction? Balance skeletal traction जो है उसके बारे में कौन सी चीज सही है? अभी हमने ब्रायंट के बारे में पढ़ा, तब आपको याद रखना बेड से 15 डिग्री ऑफ पे रखते हैं, फ्रैक्चर फीमर में काम में लेते हैं। अब यहाँ पे फ्रैक्चर हिप हुआ है और आपने लगाया है कौन सा ट्रैक्शन? Balance skeletal traction. तो बैलेंस स्केलेटल ट्रैक्शन के बारे में सही बात यहाँ पे पूछी है। फर्स्ट है utilize a pin through bone, bone के थ्रू पिन काम में लेते हैं। Require that both leg be secured, दोनों लेग को सिक्योर करते हैं। Utilize Kirschner wire, Kirschner wire काम में लिए जाते हैं और is use primarily to heal the fracture hip, fracture hip को हील करने के लिए काम में लिया जाता है। Balance skeletal traction, very good. कुछ लोगों को आइडिया नहीं है, I think नाम जो है थोड़ा अनजान सा है ये। वेरी गुड, गुड। देखिएगा यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन लिखा utilize a pin through bones, है ना। दूसरा है require that both leg are secure. तो देखिए ये जो बी ऑप्शन लिखा हुआ है require that both leg are secure, तो बेसिकली ये ट्रैक्शन जो है वो एक लेग के लिए काम में लेते हैं, दोनों लेग के लिए काम में नहीं लेते, इसलिए खोटा जवाब है। ये जो ट्रैक्शन यूज किया जाता है ये एक सिंगल लेग के लिए यूज किया जाता है, दोनों लेग के लिए इसका कोई यूज नहीं है, इसलिए ये खोटा हो गया। सी में लिखा है utilize Kirschner wire, Kirschner wire इसको के वायर लिखते हैं शॉर्ट में, आपने ऑर्थोपेडिक डिपार्टमेंट में सुना होगा के वायर कर दिया। तो के वायर जो होते हैं वो ज्यादातर स्मॉल बोन के लिए काम में लेते हैं, लार्ज बोन के लिए काम में नहीं लेते हैं। जैसे अंगुली का फ्रैक्चर हो गया, अंगूठे के अंदर फ्रैक्चर हो गया, फैलेंजेस, इन ये जो छोटी छोटी बोन होती है, स्मॉल बोन होती है, उनके फ्रैक्चर में के वायर यूज कर लेते हैं। लेकिन ये बैलेंस यहाँ पे तो हिप का फ्रैक्चर हुआ, तो हिप के फ्रैक्चर में के वायर नहीं लगता कभी भी, है ना। तो के वायर जो है इसका भी यहाँ पे रोल नहीं है, ये यूटिलाइज नहीं करते हैं। तो बी और सी दोनों खोटे हो गए। डी में लिखा हुआ है use primary to heal the fracture hip, तो इससे हीलिंग इससे नहीं होगा, ये बेसिकली बैलेंस के लिए होता है, हमने इसको बोला बैलेंस स्केलेटल ट्रैक्शन। तो जब बी सी और डी तीनों ही खोटे हो गए तो डेफिनेटली करेक्ट आंसर क्या बनेगा? A, it utilize a pin through bones. तो बेसिकली बैलेंस स्केलेटल ट्रैक्शन में क्या करते हैं, पिन और स्क्रू काम में लेते हैं और ये स्टेपिन पिन जो है वो बोन, लार्ज बोन के थ्रू जाती है और अंदर इस लार्ज बोन को क्या कर देती है, स्टेबल कर देती है। तो पिन यूज करते हैं, बोन के थ्रू जाते हैं और पिन से बोन को क्या कर देते हैं, स्टेबल कर देते हैं। तो ए यहाँ पे करेक्ट आंसर है, बी सी और डी तीनों ही खोटे जवाब है। फ्रैक्चर हिप के अंदर काम में लिया जाता है बैलेंस स्केलेटल ट्रैक्शन, पिन को यूज करते हैं, बोन के अंदर जाती है और पिन से बोन को क्या कर देते हैं, स्टेबल कर देते हैं। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा।
The client is admitted for an open reduction internal fixation. Open reduction internal fixation के लिए मरीज एडमिट हुआ है और इसमें फ्रैक्चर हिप हुआ है इसलिए एडमिट हुआ है। इमीडिएटली फॉलोइंग सर्जरी, सर्जरी के बाद में the nurse should give priority to assessing the client for, क्या प्रायोरिटी असेसमेंट रहेगा नर्स का? मरीज जो है वो एडमिट हुआ है ओपन रिडक्शन इंटरनल फिक्सेशन के लिए, फ्रैक्चर हिप हुआ था, सर्जरी के बाद में इमीडिएटली फॉलोइंग सर्जरी नर्स जो है क्या प्रायोरिटी असेसमेंट करेगी इस क्लाइंट के अंदर? Hypovolemia, pain, nutritional status, immobiliser. Open reduction internal fixation कौन सी चीज के लिए असेस करेगी? हाइपोवोल्यूमिया, पेन, न्यूट्रिशनल स्टेटस और इमोबिलाइजर। फटाफट से जवाब लिखिएगा। वेरी गुड, वेरी गुड। इस क्वेश्चन का आंसर मैक्सिमम लोगों ने बिल्कुल सही दिया है, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार, एक्सीलेंट है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए अगर डी खोटा जवाब है, यहाँ पे ओपन रिडक्शन इंटरनल फिक्सेशन के लिए मरीज एडमिट हुआ है फ्रैक्चर हिप के लिए, सर्जरी के बाद में, सर्जरी के बाद में पूछा तो सर्जरी में इमोबिलिटी तो कर दी, तो इमोबिलाइजर जो है प्रायोरिटी असेसमेंट नहीं है, प्रायोरिटी असेसमेंट हमेशा रहेगा हाइपोवोलीमिया। वेरी गुड, ए यहाँ पे करेक्ट आंसर है। कौन सा आंसर है? ए, हाइपोवोलीमिया। जो मरीज जो सर्जरी से आया है उस मरीज में ब्लीडिंग की संभावनाएं ज्यादा है, जितनी भी ऑर्थोपेडिक सर्जरी होती है उसमें संभावना किसकी ज्यादा होती है? ब्लीडिंग की। तो ब्लड का कलेक्शन जो है वो होने की संभावना है, उसको बार बार असेस करना पड़ेगा। हेमरेज के लिए मरीज को बार बार असेस करना पड़ेगा, और हेमरेज होगा तो मरीज को क्या हो जाएगा? हाइपोवोल्यूमिया, है ना। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? ए, है ना। पेन जो है, पेन वो ज्यादातर ऑर्थोपेडिक सर्जरी में मरीज को देखने को मिलता है, लेकिन पेन के लिए एनाल्जेसिक हम देते हैं उसको कंटिन्यू, है ना। एपिड्यूरल एनेस्थीसिया भी काम में लिए जाते हैं पेन को कंट्रोल करने के लिए, लेकिन ये पेन कोई लाइफ थ्रेटनिंग नहीं होता है। पेन तो अनकंफर्टेबल पैदा करता है, लेकिन हाइपोवोल्यूमिया अगर हो गया तो वो लाइफ थ्रेटनिंग है, और सांस है तो आस है ही हम पढ़ते हैं। तो जो जानलेवा कारक है उसको पहले प्रायोरिटी देते हैं, और जो जान नहीं ले सकता उसको प्रायोरिटी देने की जरूरत नहीं है। होता कि नहीं होता? जो जानलेवा होता है, जो इंपॉर्टेंट चीज होती है उसको हमेशा प्रायोरिटी दी जाती है, है कि नहीं है? तो बी यहाँ पे खोटा जवाब है। पेन जो है वो पहला असेसमेंट नहीं है, लाइफ थ्रेटनिंग नहीं है। सी में न्यूट्रिशनल स्टेटस लिखा हुआ है तो उसको भी हम बाद में लेटर ऑन असेस करेंगे, और इमोबिलाइजेशन की यहाँ पे कोई जरूरत नहीं है, तो डी भी खोटा जवाब है। तो बी, सी और डी तीनों ही खोटे जवाब है। ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है, हाइपोवोल्यूमिया। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा। Which statement made by the family member caring for the client with a percutaneous gastrostomy tube indicate understanding of the nurse's teaching? Family member जो कि केयर दे रहे हैं एक क्लाइंट को जिसको percutaneous gastrostomy tube, percutaneous PCGT, percutaneous gastrostomy tube है ना, थ्रू स्किन सीधा स्टोमक के अंदर, gastrostomy create an opening in the stomach, सीधा स्टोमक में ओपनिंग करके थ्रू स्किन हमने ट्यूब डाली है, उसको गैस्ट्रोस्टोमी ट्यूब कहते हैं। तो कौन से चीज जो है गैस्ट्रोस्टोमी ट्यूब वाले मरीज में कौन सी चीज जो है इंडिकेट करती है कि मरीज जो है वो समझ गया है टीचिंग के बारे में। फर्स्ट है I must flush the tube with water after feeding and clamp the tube. मुझे हम हर बार फीड करने के बाद में ट्यूब को क्या करना है, फ्लश करना है वाटर से और उसको क्लैम्प कर देना है। दूसरा I must check placement four time per day. हर दिन मुझे चार बार प्लेसमेंट चेक करना है कि ट्यूब अपनी जगह पे है या नहीं है। अगला है I will report to the doctor any sign of indigestion. Indigestion के साइन डॉक्टर को रिपोर्ट करने हैं। और लास्ट है if my father is unable to swallow I will discontinue the feeding and call the clinic. मतलब अगर मेरे फादर जो है वो स्वेलो करने में अनेबल है तो मैं डिसकंटिन्यू कर दूंगा फीडिंग को और क्लिनिक के ऊपर कॉल करूंगा। चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। मरीज को परक्यूटेनियस गैस्ट्रोस्टोमी ट्यूब वहां पे लगी हुई है, तो आपका पहला प्रायोरिटी एक्शन, मतलब आप मरीज का क्या स्टेटमेंट है जो आपको ये इंडिकेट करता है कि मरीज आपकी टीचिंग को अच्छे से समझ चुका है। कौन सा इंडिकेशन आपको बताएगा कि मरीज जो है वो टीचिंग को अच्छे से समझ चुका है, पेशेंट के फैमिली मेंबर टीचिंग को समझ चुके हैं। Which is the correct one? Yes yes, very good. कुछ लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया है, A is the correct one. बहुत ही बढ़िया, A is the correct one, बहुत ही शानदार। जो फैमिली मेंबर है उनको हम सिखाते हैं कि फ्लश कैसे करते हैं ट्यूब को फीड देने के बाद में और ट्यूब को क्लैम्प करके कैसे रखना है। हम फैमिली मेंबर को सिखाएंगे कि ट्यूब को फीड देने के बाद में फ्लश कैसे करते हैं और उसको क्लैम्प करके कैसे रखते हैं, है ना। ट्यूब का प्लेसमेंट जो है वो फीडिंग देने से पहले चेक करना जरूरी है, है ना। ट्यूब का प्लेसमेंट फीडिंग देने से पहले चेक करना जरूरी है आ, हर बार। तो यहाँ पे लिखा हुआ है I must check placement four time per day, तो दिन में चार ही बार करूंगा, ये खोटा है। आप दिन में अगर बीस बार खिला रहे हो तो बीस बार चेक करना पड़ेगा, चार टाइम क्या होता है, तो ये खोटा हो गया, है ना। इंडाइजेशन जो है वो पैग ट्यूब फीडिंग के साथ में आ, हो सकता है किसी भी क्लाइंट को, लेकिन उसके लिए कोई डॉक्टर को रिपोर्ट करने की जरूरत नहीं है। इंडाइजेशन कोई ऐसा ए ओहो इंडाइजेशन हो गया, गैस हो गई, फटाफट बुलाओ, ऐसा कुछ नहीं है, ये कोई जानलेवा नहीं है, है ना। तो यहाँ लिखा report the doctor any sign of, तो इंडाइजेशन नॉर्मल है ट्यूब फीडिंग के साथ में, तो इंडाइजेशन जो है उसके लिए हम मैनेजमेंट कर देंगे, लेकिन उसके लिए कोई रिपोर्ट करने की या इस तरह की कोई जरूरत नहीं है। कुछ मेडिकेशन दे देंगे जो इंडाइजेशन होने पे मरीज काम में ले सकता है। तो ये भी खोटा जवाब है। और लास्ट में लिखा हुआ है अगर वो स्वेलो नहीं कर पा रहे हैं तो फीडिंग जो है उसको डिसकंटिन्यू कर देंगे। तो ट्यूब फीडिंग का स्वेलोइंग से यहाँ संबंध नहीं है। ट्यूब लगाई हमने इसीलिए थी कि वो स्वेलो नहीं कर पा रहा है, स्वेलो नहीं कर पा रहा है इसीलिए तो ट्यूब लगाई थी ताकि हम सीधा स्टोमक में फीड दे सके। तो अब स्वेलो का कोई कंसेप्ट ही नहीं है और ट्यूब के साथ में स्वेलो करने की जरूरत ही नहीं है, तो सीधा स्टोमक के अंदर कंटेंट जाता है। तो डी बी इरिलेवेंट जवाब है यहाँ पे। तो बी, सी और डी तीनों ही खोटे जवाब है। बी इसलिए गलत क्योंकि हर बार चेक करना पड़ेगा, सी इसलिए खोटा क्योंकि इंडाइजेशन कोई रिपोर्टेबल साइन नहीं है, उसको ठीक कर देंगे लोकल, और डी इसलिए खोटा क्योंकि ट्यूब के साथ में मरीज स्वेलो नहीं करेगा तभी तो ट्यूब लगाई है और करने की जरूरत भी नहीं है। इसलिए करेक्ट आंसर क्या बनेगा, ए। ये टीचिंग उसने सही सीखी कि मैं फ्लश करूंगा ट्यूब को और क्लैम्प करके रखूंगा, ये बात बिल्कुल करेक्ट है, A is the correct one. बाकी तीनों खोटे जवाब है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट देखिएगा।
The nurse is assessing the client with a total knee replacement 2 hours post operative. Total knee replacement TKR, surgery का क्या नाम है? टीकेआर। और दो घंटे बाद में पोस्ट ऑपरेटिव पीरियड में कौन सी इंफॉर्मेशन रिक्वायर रहेगी नोटिफिकेशन टू द डॉक्टर? कौन सी इंफॉर्मेशन डॉक्टर को नोटिफाई करेंगे आप? टोटल नी रिप्लेसमेंट हुआ है दो घंटे पोस्ट ऑपरेटिव में, कौन सी इंफॉर्मेशन नोटिफाई करेंगे डॉक्टर को? Bleeding on the dressing in is 2 centimetre in diameter, the client has a low grade temperature, the client's hemoglobin is 6 and the client void after surgery. चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। मरीज जो है उसको टोटल नी रिप्लेसमेंट की सर्जरी हुई है, पोस्ट ऑपरेटिव आफ्टर टू आवर्स जो है कौन सी इंफॉर्मेशन आप नोटिफाई करेंगे डॉक्टर को? ब्लीडिंग ड्रेसिंग के दो सेंटीमीटर के डायमीटर में, लो ग्रेड टेम्परेचर है मरीज का, हीमोग्लोबिन सिक्स है और सर्जरी के बाद में मरीज वॉइड करता है, कौन सी इंफॉर्मेशन रिपोर्ट करेंगे? वेरी गुड, वेरी गुड। देखिएगा अबनॉर्मल डाटा आपको यहाँ पे रिकॉर्ड करने, अबनॉर्मल डाटा क्या है अबनॉर्मल इन चार ऑप्शन में? ब्लीडिंग ड्रेसिंग साइट पे दो सेंटीमीटर के डायामीटर में इतनी बड़ी सर्जरी के बाद में नॉर्मल माना जाता है, ये रिपोर्टेबल इश्यू नहीं है। ब्लीडिंग जो है वो ड्रेसिंग साइट पे दो सेंटीमीटर के डायमीटर पे कोई एक्सट्रीम ब्लीडिंग नहीं है और ये कोई रिपोर्टेबल इश्यू नहीं है। ये ब्लीडिंग जो है वो नॉर्मल के अंदर काउंट होगा और हमें ड्रेसिंग को चेंज करने की जरूरत है और ड्रेनेज को कंटिन्यू करने की जरूरत है थोड़ी टाइम के लिए, ये इंडिकेशन है सिंपली। सर्जरी के बाद में लो ग्रेड फीवर जो है वो नॉर्मल होता है, यूजुअली होता है ऐसा, है ना, आफ्टर सर्जरी, क्योंकि सर्जिकल प्रोसीजर में बहुत ज्यादा सेल टिश्यू डैमेज होते हैं तो लो ग्रेड टेम्परेचर वहां पे रहता है। तो ये कोई रिपोर्टेबल इश्यू नहीं है, ये कोई प्रॉब्लमेटिक बात नहीं है, ये कोई नोटिफाई करने वाली बात नहीं है। तो ए और बी दोनों ही खोटे हो गए। सी में लिखा हुआ है हीमोग्लोबिन सिक्स और डी में वॉइड आफ्टर सर्जरी, तो सर्जरी के बाद में मरीज ने वॉइड कर दिया, ये नॉर्मल है, इसको क्या रिपोर्ट करना, अच्छी बात है ये तो। तो ए बी और डी ये तीनों ही जवाब सही है क्योंकि ये तीनों ही चीजें तो नॉर्मल है, लेकिन सी यहाँ पे नॉर्मल नहीं है। मरीज का हीमोग्लोबिन सिक्स ग्राम पर डीएल, ये वेरी सीवियर एनीमिया की कैटेगरी में आ गया। ये कौन सी कैटेगरी बन गई? Very severe. नॉर्मल हीमोग्लोबिन का लेवल चौदह से अठारह होता है, नॉर्मल हीमोग्लोबिन कितना होता है? फोर्टीन टू एटीन, और इसका कितना है? सिक्स। तो ये छह ग्राम परसेंटेज हीमोग्लोबिन जो है वो बहुत ज्यादा कम है, मरीज को ब्लड ट्रांसफ्यूजन की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगी, यहाँ पे ब्लड ट्रांसफ्यूजन करना पड़ेगा तभी मरीज सर्वाइव कर सकता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा सी। जो रिपोर्टेबल चीज है, जो इंफॉर्मेबल चीज है, जो नोटिफाइबल चीज है, वो है कि उसका हीमोग्लोबिन छह ही है साहब, और छह हीमोग्लोबिन पे मरीज का सर्वाइव करना बहुत मुश्किल है, मरीज की जान के साथ में खतरा हो सकता है। आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट देखिएगा, next. The nurse is caring for the client with five year old diagnosed with plumbism. पांच साल का बच्चा है, प्लम्बिज्म डायग्नोस हुआ है, प्लम्बिज्म डायग्नोस हुआ है, लेड पॉइजनिंग को कहते हैं प्लम्बिज्म। प्लम्बिज्म का मतलब होता है लेड पॉइजनिंग, तो लेड पॉइजनिंग जो है वो डायग्नोस हुई है पांच साल के बच्चे को। कौन सी इंफॉर्मेशन जो है हेल्थ हिस्ट्री के अंदर आप मोस्ट लाइकली जो है कोरिलेट करेंगे with the development of plumbism, है ना, कि कौन सी हेल्थ हिस्ट्री जो है आप कोरिलेट करेंगे प्लम्बिज्म के डेवलपमेंट के साथ में। फर्स्ट है the client has travelled out of the country in the last six month, पिछले छह महीने में कंट्री से आउट उसने ट्रेवल किया। दूसरा, the client's parents are skilled stained glass artist, मरीज के जो पेरेंट्स है वो स्किल्ड है स्टेन्ड ग्लास आर्टिस्ट में। अगला है the client lives in a house built in 1990, मरीज उस घर में रहता है जो घर उनका 1990 के अंदर बना है। और लास्ट है the client has several brothers and sister, उस क्लाइंट के बहुत सारे भाई और बहन हैं। कौन सा चीज जो है, कौन सा मोस्ट लाइकली हेल्थ हिस्ट्री जो है वो प्लम्बिज्म के साथ में एसोसिएटेड रहेगा। लेड पॉइजनिंग को प्लम्बिज्म कहते हैं, कौन सा डाटा उसके साथ में एसोसिएटेड है? फटाफट से अपना जवाब लिखिएगा। लेड पॉइजनिंग किसकी वजह से हो सकती है? आउट ऑफ कंट्री ट्रेवलिंग से, skilled stained glass artist parents के होने से, हाउस बिल्डिंग जो है वो 1990 में हुआ इससे, और सिविल ब्रदर और सिस्टर है इससे। वेरी गुड। हमने जब लेड बोला तो लेड कहाँ है? स्टेनलेस ग्लास, बिल्कुल बी यहाँ पे आंसर। क्लाइंट के जो पेरेंट्स है वो स्किल्ड किसमें है? स्टेन्ड ग्लास में अंदर, और स्टेन्ड ग्लास में वो स्किल्ड है तो ये प्रॉब्लमेटिक इश्यू है। तो यहाँ पे जो बी ऑप्शन है कि क्लाइंट्स के पेरेंट्स जो है वो स्किल्ड है स्टेन्ड ग्लास आर्टिस्ट में, तो स्टेन्ड ग्लास आर्टिस्ट जो होते हैं वो ज्यादातर उस ग्लास को के लिए वहाँ पे लेड काम में लेते हैं, और अगर बच्चा वहाँ कहीं उनका खेल रहा हो पांच साल की उम्र में तो हो सकता है कि उसको उसने प्लम्बिज्म वहां पे मतलब उसको लेड को जो है उसको इंजेस्ट कर दिया हो। तो ये यहाँ पे एकमात्र संभावना इस बच्चे के लेड के इंजेक्शन की। बाकी ऑप्शन ए, सी और डी जो है वो तीनों ही खोटे जवाब है, क्योंकि ट्रेवलिंग हिस्ट्री से या हाउस बिल्डिंग से या ब्रदर सिस्टर के ज्यादा होने की वजह से प्लम्बिज्म होगा, लेड पॉइजनिंग होगी, ये बिल्कुल भी कोरिलेटेड नहीं है। तो ए, सी और डी तीनों ही खोटे जवाब है। बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है कि पेरेंट्स जो है उसको यहाँ पे स्किल स्टैंड ग्लास में आर्टिस्ट है। बहुत ही बढ़िया। प्लम्बिज्म बहुत गड़बड़ वाली बीमारी है, लेड पॉइजनिंग की वजह से बॉडी के मल्टीपल ऑर्गन अफेक्ट होते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट डिजीज रहती है लेड पॉइजनिंग। सीधा सवाल पूछा जाता है एग्जाम में, प्लम्बिज्म का मीनिंग क्या है वो भी आपको याद रखना है, और होने के रीजन यहाँ पे हमने पढ़े हैं। आगे लेके चलता हूँ, नेक्स्ट देखिएगा। A client with a total hip replacement required special equipment. Which equipment would assist the client with a total hip replacement with prevention of discoloration of the prosthesis? Question ने पूछा एक मरीज है जिसको टोटल हिप रिप्लेसमेंट हुआ है और उसको स्पेशल इक्विपमेंट की जरूरत है, कौन सा इक्विपमेंट जो है वो असिस्ट करेगा क्लाइंट को टोटल हिप रिप्लेसमेंट के साथ में, ताकि उसमें डिसलोकेशन जो है वो प्रिवेंट हो जाए प्रोस्थेसिस का। जो टोटल हिप रिप्लेसमेंट में जो प्रोस्थेसिस लगा है, जो बॉल लगा है, उस प्रोस्थेसिस का डिसलोकेशन नहीं हो, उसको प्रिवेंट करने के लिए कौन सा इक्विपमेंट काम में लेंगे जो उसको असिस्ट करेगा ड्यूरिंग वॉकिंग। फर्स्ट है एबडक्शन पिलो, सेकंड है स्ट्रेट चेयर, थर्ड है पेयर ऑफ क्रचेज और लास्ट है सॉफ्ट मैट्रेस। कौन सी चीज उसको मदद करेगी डिसलोकेशन में, प्रोस्थेसिस का डिसलोकेशन नहीं हो, इसके लिए असिस्ट करने वाला स्पेशल इक्विपमेंट क्या रहेगा? बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया।
Very good. देखिएगा एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि जिस भी मरीज का हिप की रिप्लेसमेंट सर्जरी होती है उस मरीज को हम एक बात सिखाते हैं कि तुम्हें अपने लेग को क्रॉस नहीं करना है, लेग की क्रॉसिंग अवॉइड करनी है, मतलब दोनों लेग को दूर रखना है, मतलब दोनों लेग को एबडक्टेड रखना है। बहुत ही बढ़िया, एक एबडक्टेड पिलो वहां पे यूज करते हैं दोनों लेग के बीच में, दोनों लेग को ऐड नहीं होने देना है, दोनों लेग को दूर दूर रखना है, उनको आपस में क्रॉस नहीं करना है, दोनों को आपस में ऐड नहीं होने देना है, जिससे हिप बाहर की तरफ चला जाएगा। तो अगर आप लेग को दूर दूर रखेंगे तो हिप पास पास रहेगा, लेग पास पास आएंगे तो हिप दूर दूर चले जाएंगे, है कि नहीं है? तो आपको लेग को क्या रखना है, दूर दूर रखना है, एबडक्टेड रखना है। एबडक्टेड रखने के लिए एक एबडक्टेड पिलो जो है वो दोनों लेग के बीच में यूज कर लिया जाता है, ताकि जो है क्रॉस नहीं हो लेग और हिप का क्या नहीं हो, डिसलोकेशन नहीं हो। बी आंसर जो लिखा हुआ है स्ट्रेट चेयर, वो गलत है, वो सही नहीं है। चेयर के ऊपर हिप हिप जो है 90 डिग्री पे फ्लेक्स हो जाते हैं, उससे ज्यादा फ्लेक्स हो जाता है और उसकी वजह से मरीज को प्रॉब्लम हो सकती है, डिसलोकेट हो सकते हैं। सी भी इनकरेक्ट है क्योंकि जो वॉकर है या क्रचेज है उनको यूज नहीं किया जाता है, मरीज को हिप, हिप वाले पेशेंट को एम्बुलेट नहीं करवाया जाता है, है ना, क्रचेज के द्वारा काम में नहीं ली जाती है, या मतलब क्रचेज काम में नहीं ली जाती, सॉरी वॉकर काम में लेते हैं, या पेयर ऑफ क्रचेज लिखा हुआ इसलिए गलत है। तो स्ट्रेट चेयर गलत है, पेयर ऑफ क्रचेज है ये यूज नहीं करते हैं, इसकी जगह क्या यूज करते हैं, वॉकर। क्या यूज करते हैं, वॉकर यूज करते हैं हिप वाले पेशेंट के अंदर। और डी खोटा है क्योंकि एक हार्ड मैट्रेस जो है वो बेस्ट चीज होती है, सॉफ्ट नहीं, यहाँ सॉफ्ट लिखा हुआ है। हिप डिसलोकेशन वाले मरीज को जो है हार्ड बैटरी, हार्ड मैट्रेस जो है पाटे पे सुलाना होता है, है ना, हार्ड मैट्रेस होना चाहिए जिससे जो है उसको प्रॉब्लम कम से कम होगी। तो यहाँ पे बी, सी और डी तीनों ही खोटे इक्विपमेंट है जो काम में नहीं लेने होते। ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है, एबडक्टेड पिलो हिप के डिसलोकेशन को प्रिवेंट करने में मदद करेगा, लेग को एबडक्ट रखने में मदद करेगा। Next, the client with a joint replacement is scheduled to receive Lovenox. मरीज जो है उसका जॉइंट रिप्लेसमेंट हुआ है और उसको लोवेनॉक्स दवाई दी जा रही है। Which lab value should be reported to the doctor? कौन सी लैब वैल्यू आप डॉक्टर को रिपोर्ट करोगे? मरीज को लोवेनॉक्स चल रही है। फर्स्ट है PT twenty, APTT three hundred, प्रोट्राइम थर्टी और INR three. Lovenox, LMWH, low molecular weight heparin, enoxaparin, कुछ भी बोल दो एक ही बात है। और हिपेरिन जब किसी को चलता है तो एक ही वैल्यू चेक करते हैं। वेरी गुड, वेरी गुड, क्या बात है, क्या बात है, मतलब कमेंट बॉक्स को राफेल बना दिया आपने। इस सवाल को लेके आप बड़े कॉन्फिडेंट है। जैसे हिपेरिन का नाम आया, अरे बोले साहब हिपेरिन तो एपीटीटी, और एपीटीटी 300 बहुत ही ज्यादा, है ना। एपीटीटी 300 जो है वो बहुत ज्यादा वैल्यू है, इससे ब्लीडिंग को इंडिकेट करता है। एसीओडी जो है वो तीनों ही नॉर्मल वैल्यू है, पीटी 20 नॉर्मल है, प्रोटाइम 30 और आईएनआर 3 ये नॉर्मल लिमिट के आसपास है या थोड़े बहुत ही है, लेकिन 300 बहुत ज्यादा नंबर है एपीटीटी का। एपीटीटी जो होता है वो 300 नंबर बहुत ज्यादा है, 30 से ज्यादा नहीं होना चाहिए, ये 100 गुना ज्यादा है, है ना। तो इस एपीटीटी वैल्यू का अबनॉर्मलिटी है, मरीज ब्लीडिंग की रिस्क पे है। बी मैक्सिमम लोगों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है, बी यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर रहेगा। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार। तो एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यू आज की इस वीडियो लेक्चर में पढ़े। होप सो आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव डालना ना भूलें। और इसके अलावा एक काम, एक बात याद रखें, भगवान कृष्ण ने कहा था कि सारथी बने स्वार्थी ना बने। तो दिखाइए सारथीपन, कर दीजिए शेयर, जोड़ दीजिए मैक्सिमम जरूरतमंद लोगों को और पहुंचा दीजिए मटेरियल उन लोगों तक, और बन जाइए किसी की मुस्कान का कारण। क्योंकि किसी ने ठीक ही कहा था कि अगर आप अच्छा करेंगे तो आप अच्छा बनेंगे, और अगर आप अच्छा बनेंगे तो आप डेफिनेटली ऊंचाइयों को छुएंगे, अपना फ्यूचर एक बेहतरीन जगह पे लेके जाएंगे। तो कर दीजिए कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा। तो मिलते हैं दोबारा एक नए एमसीक्यू सेशन के साथ में, एक नई एनर्जी के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।